नमस्ते दोस्तों, मैं Urmila Salunkhe Vivekananda Academy of Human Excellence में आप सभी का स्वागत करती हूँ। अब अभी हमारे सामने कौन सा चित्र हमें दिखाई दे रहा है? हम देख रहे हैं दो नौजवान जो हैं वह हाथ में गन लेकर देश की रक्षा के लिए शत्रु से क्या कर रहे हैं? मुकाबला कर रहे हैं। ये दोनों वीर क्या कर रहे हैं? अपने हाथ में गन लेकर देश की रक्षा के लिए डटे हुए हैं। इसी प्रकार से आज हम देखने वाले हैं कि अपने प्राणों की आहुति देकर अपने देश की रक्षा करने वाले ऐसे ही एक वीर थे जिनका नाम था Major Somnath sharma. जिन उनका नाम क्या था? Major Somnath sharma. पाठ नंबर पंद्रहवा लेसन का नाम है Major Somnath sharma. पहले हम देखेंगे पाठ का उद्देश्य। क्या देखेंगे? पाठ का उद्देश्य। भारतीय सेना में अनेक ऐसे वीर हुए हैं जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति देकर अपने देश की रक्षा की है। प्राणों की आहुति देना मतलब क्या? अपना, अपनी जान कुर्बान कर देना, देश के लिए बलिदान देना। भारतीय सेना में अनेक ऐसे वीर हुए हैं जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति यानी कुर्बानी देकर अपने देश की रक्षा की है। ऐसे ही एक वीर थे Major Somnath sharma. इस पाठ में उनकी वीरता का वर्णन किया गया है। इस पाठ में उनकी वीरता का वर्णन किया गया है। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। घर में क्या हो रहा है? कीर्तन। घर में क्या हो रहा है? कीर्तन। किसे कहते हैं कीर्तन? कि सभी मिलकर एक साथ में एक स्वर में जो धार्मिक भजन गाते हैं उसे क्या कहते हैं? कीर्तन। इनके घर में, किसके घर में? सोमनाथ शर्मा जी के घर में क्या हो रहा था? कीर्तन हो रहा था। सोमू की माँ, दोनों बहनें और एक छोटा भाई सब कीर्तन कर रहे हैं। देखो, कीर्तन किसे कहते हैं? कि समवेत स्वर में धार्मिक भजन जो गाया जाता है उसे क्या कहते हैं? कीर्तन।
चार साल बाद सोमू इंडियन अकादमी से ट्रेनिंग लेकर घर लौटा है। कौन है ये सोमू? अरे Major Somnath sharma जी का ही निक नेम है। उन्हें प्यार से क्या कहते हैं? सोमू। इन यह अब क्या कर रहे हैं? इंडियन अकादमी से ट्रेनिंग लेकर घर लौटे हैं। अब वह Major Somnath sharma कहलाता है। कौन? सोमू। अब वह Major Somnath sharma कहलाता है। पर यह क्या, उसकी बाईं बाह पर पलस्तर चढ़ा है। देखो, बाईं यानी लेफ्ट हाथ पर क्या चढ़ा है? पलस्तर। ये क्या होता है पलस्तर? पलस्तर यानी प्लास्टर। आपको पता है कब प्लास्टर चढ़ाया जाता है? हम्म, पता है, जब आप खेलते खेलते, दौड़ते दौड़ते या फिर एक दूसरे को पुश करते हुए गिर जाते हो तो तुम्हारे हाथ पर या पैरों पर कोई ना कोई तो निशान होता है या फिर चोट लगती है तो डॉक्टर वाइट कलर का क्या करते हैं? प्लास्टर चढ़ाते हैं। उसी प्रकार का ही सोमनाथ शर्मा जी के लेफ्ट हाथ पर क्या चढ़ा था? पलस्तर। पलस्तर यानी प्लास्टर चढ़ा हुआ था। ट्रेनिंग के समय चोट लगी, हड्डी टूटी। देखो अब उनके हाथ पर यह प्लास्टर क्यों चढ़ा था? वह जब ट्रेनिंग कर रहे थे इंडियन एकेडमी में, ट्रेनिंग के समय उन्हें क्या हो गई? चोट लगी और हाथ की हड्डी टूटी और इसीलिए उनके हाथ पर प्लास्टर चढ़ाना पड़ गया। तभी उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर में लड़ाई छिड़ गई। लड़ाई छिड़ गई, छिड़ जाना मतलब क्या? लड़ाई शुरू हो गई। तभी उन्नीस सौ सैंतालीस में कश्मीर में लड़ाई छिड़ गई। पठान कबाइलों ने हमला बोल दिया। पठान कबाइलों ने क्या किया? हमला बोल दिया। हमला बोल देना मतलब क्या? आक्रमण करना। हमला बोल देना मतलब क्या? आक्रमण कर देना। पीछे पीछे पाकिस्तानी फौज भी आ गई। पीछे पीछे क्या हो गया? पाकिस्तानी फौज भी आ गई। किनके पीछे पीछे?
पठान कबाइलों के पीछे पीछे पाकिस्तानी फौज भी आ गई। मोर्चे से मांग आई। मोर्चा किसे कहते हैं पता है? मोर्चा मोर्चा मतलब लड़ाई का मैदान। मोर्चे से मांग आई। कौन सी मांग आई होगी? कुमक भेजो। कुमक किसे कहते हैं? सेना की सहायता के लिए भेजी हुई जो सेना होती है उसकी मांग इस लड़ाई का मैदान, जिसे क्या कहता है, कहते हैं मोर्चा, उस मोर्चे से मांग आई। बाह में चोट देखकर डॉक्टर ने सोमनाथ को जाने से मना कर दिया। सैनिकों को बुलाया था, लेकिन Major Somnath sharma के बाह में क्या हो गया था? चोट लगी थी, इसीलिए डॉक्टर ने उनको वहाँ पर जाने से मना कर दिया। पर सोमनाथ माना नहीं। पर सोमनाथ माना नहीं मतलब क्या? उन्होंने इनकार कर दिया, नहीं मुझे जाना है। अफसरों से जीत की, उन्होंने अपने अफसरों से कहा नहीं मुझे तो जाना है। फिर घर आकर माँ से जाने की आज्ञा मांगी। वह क्या हो गए? घर आ गए और उन्होंने अपने माँ से आज्ञा मांगी। माँ सोच में पड़ गई। बेटे ने बेटे ने पुराने वक्त की याद दिलाई। बेटे ने पुराने वक्त की याद दिलाई। क्या माँ आप भी, आपको पता है ना पहले ज़माने के लोग क्या करते थे? पुराने ज़माने में ऐसे अवसर पर माँ बेटे को तिलक लगाती थी, देश की रक्षा के लिए भेजा करती थी। अंत में सोमनाथ कश्मीर के मोर्चे पर चला गया। मोर्चा मतलब लड़ाई के मैदान पर लड़ाई करने के लिए सोमनाथ शर्मा चले गए। तीन नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है। तीन नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है। उस रात सर्दी कुछ ज़्यादा ही थी। सर्दी यानी ठंडी। उस रात सर्दी कुछ ज़्यादा ही थी। बर्फीली हवा चल रही थी। श्रीनगर के दक्षिण पश्चिम में पाकिस्तानी लड़ाकों ने मोर्चा बनाया हुआ था। देखो क्या हो गया, तीन नवंबर उन्नीस उस रात को बहुत ठंडी क्या थी? बहुत थी, बर्फ की हवा भी चल रही थी। और श्रीनगर क्या जो दक्षिण पश्चिमी जो इलाका है, वहाँ पर जो पाकिस्तानी लड़ाकों जो थे, पाकिस्तानी जो सैनिक जो थे, उन्होंने वहाँ पर लड़ाई का मैदान बनाया हुआ था। किसे कहते हैं लड़ाई का मैदान? मोर्चा यानी लड़ाई का मैदान। सिर्फ पंद्रह किलोमीटर दूर बड़गाम घाटी थी और वहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर बड़गाम घाटी थी। वहाँ कुमायूं रेजिमेंट की चौथी बटालियन के, देखो वहाँ पर कुमायूं रेजिमेंट की चौथी बटालियन के कोई एक सौ सैनिक मोर्चा संभाले हुए थे। वहाँ पर रेजिमेंट का नाम क्या है? कुमायूं रेजिमेंट की चौथी बटालियन। सैनिक कितने थे? एक सौ यानी हंड्रेड। ये उधर इधर दुश्मन के सात सात सौ फौजियों ने आक्रमण कर दिया। देखो हमारे सैनिक कितने थे? हंड्रेड और यहाँ पर सात सौ यानी सेवन हंड्रेड फौजियों ने क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। आक्रमण कर देना मतलब क्या? हल्ला बोल देना, अटैक करना। इधर दुश्मन के सात सौ फौजियों ने आक्रमण कर दिया। मोर्चा बहुत काम का था। देखो यह लड़ाई बहुत इम्पोर्टेंट थी। वह मैदान जहाँ पर लड़ाई हो रही थी, वहाँ से दुश्मन आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था। कहाँ पर था ये मोर्चा? श्रीनगर के दक्षिण पश्चिम में। और वहाँ से दुश्मन क्या कर रहा था? आगे बढ़ने की पूरी कोशिश कर रहा था। पर Major Somnath अपने सैनिकों को उत्साह दिलाए दिलाते जा रहे थे। Major Somnath क्या कर रहे थे? अपने सैनिकों को उत्साह दिलाते जा रहे थे, मतलब बढ़ो, आगे बढ़ो, चलो भारत माता की जय। इसी प्रकार से वह अपने सैनिकों का उत्साह क्या कर रहे थे? बढ़ाते जा रहे थे।
जब कोई सिपाही वीर गति को प्राप्त हो जाता, वीर गति को प्राप्त हो जाना मतलब देश के लिए मर जाना, मर मिटना। जब कोई सिपाही वीर गति को प्राप्त हो जाता तो मेजर खुद उसकी मशीन गन में गोला भर कर दूसरे साथी को दे देते थे। हमने पिक्चर में देखा है ना, देखो कि उनके हाथों में क्या थी, मशीन गन थी, और वह मेजर क्या करते थे, खुद मशीन गन में क्या करते थे, गोला भरकर दूसरे साथी को देते थे। एक मुश्किल यह भी थी कि दुश्मन ने गांव के अंदर पनाह ली थी। पनाह, पनाह का मतलब क्या, आश्रय लेना, वहाँ पर रह जाना। एक मुश्किल, मुश्किल, मुश्किल मतलब क्या, कठिनाई, प्रॉब्लम यह था कि दुश्मन ने गांव के अंदर आश्रय लिया था। Major sharma ने हुक्म दे रखा था। हुक्म किसे कहते हैं, आदेश या आज्ञा। हुक्म यानी क्या होता है, आदेश या आज्ञा। उन्होंने हुक्म दे रखा था, गांव पर गोली न चलाई जाए। क्या आदेश दिया था, गांव पर गोली न चलाई जाए। Major sharma ने हुक्म दे रखा था कि गांव पर गोली न चलाई जाए। क्यों कहा था, उससे तो बेचारे गांव वाले ही मरेंगे। अब अगर हम गांव के ऊपर गोली चलाएंगे तो बेचारे गांव वाले ही मारे जाएंगे। दुश्मन गिनती में सात गुना थे। सात गुना यानी सात सौ, और हमारे सैनिक कितने थे, हंड्रेड यानी सौ। वह धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था। वह यानी कौन, दुश्मन। क्या कर रहा था, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था। कोशिश मतलब क्या, किसे कहते हैं कोशिश, यानी ट्राई करना, प्रयास करना। कोशिश यानी ट्राई करना, प्रयास करना। वह धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, पर सोमनाथ अपने कौशल से, कौशल यानी क्या होता है, स्किल होता है, योग्यता, हुनर, निपुणता। देखा कितने सारे हमें इसके मीनिंग है। कौशल यानी स्किल, योग्यता, हुनर, निपुणता।
इन गुणों की वजह से सोमनाथ अपने रास्ते में डटे हुए थे। डट जाना मतलब किसे कहते हैं? डटना मतलब सामने मुकाबला करने के लिए रेडी थे। आधी रात बीत गई, दुश्मन ने गोली चलाना बंद न किया। देखो, आधी रात बीत गई, फिर भी दुश्मन की गोली तो चालू ही थी। मेजर ने बेस कैंप को फोन से कई बार खबर दी, कहा और सैनिक भेजो, गोला बारूद भी खत्म होने वाला है। पर कुमक पहुंचने में देरी हुई। कुमक किसे कहते हैं? कुमक किसी सेना की सहायता के लिए भेजी हुई सेना। कुमक किसे कहते हैं? सेना की सहायता के लिए भेजी हुई सेना को कुमक कहते हैं। पर कुमक पहुंचने में देरी हुई। मौसम खराब था। क्यों हो गई? वहाँ का एनवायरनमेंट जो था, हमने देखा ना कि वहाँ पे क्या थी, सर्दी बहुत थी, बर्फ़ की बारिश हो रही थी, मौसम खराब था और रास्ता पहाड़ी और जंगली था। Major sharma ने सदर मुकाम को कहा, सदर मुकाम मतलब बेस कैंप को, Major sharma ने सदर मुकाम को आखिरी संदेश भेजा। आखिरी क्या भेजा? संदेश। संदेश यानी मैसेज। Major sharma ने सदर मुकाम को आखिरी संदेश भेजा, दुश्मन हमसे पचास गज दूर है, उनकी संख्या हमसे सात गुनी है, हमारे ऊपर गोला बारूद की घनघोर बरसात हो रही है, पर हम पीछे नहीं लौटेंगे। मैं एक इंच भी पीछे नहीं हटूंगा। आखिरी वक्त तक, आखिरी गोली तक और आखिरी जवान तक लड़ता रहूँगा। और इस यह मैसेज किसने भेजा? Major sharma ने बेस कैंप को भेजा। आखिरी क्यों कहा है वह हम आगे देखेंगे। क्या कहा है ये पहले देखेंगे। दुश्मन हमसे पचास गज दूर है। हमसे कितना दूर है? पचास गज। और उनकी संख्या कितनी है? हमसे सात गुनी। कितनी? सात गुनी यानी सात सौ। हमारे ऊपर हमारे ऊपर गोला बारूद की घनघोर बरसात हो रही है। घनघोर मतलब क्या? बहुत ज़्यादा मात्रा में। पर हम पीछे नहीं लौटेंगे और मैं एक इंच भी पीछे नहीं हटूंगा। आखिरी वक्त तक, आखिरी गोली तक और आखिरी जवान तक लड़ता रहूँगा। बहादुरी भरे ये शब्द सदर मुकाम में पहुँचे तो कुमक भेजने में और भी जल्दी की गई। शर्मा जी का मैसेज सुनकर वहाँ पर कुमक को क्या हो गया, जल्दी से जल्दी भेजा गया। रात भर Major Somnath मोर्चा संभाले रहे। रात भर Major Somnath sharma मोर्चा संभाले रहे। सुबह भारतीय फौज की सहायता पहुंची। सहायता मतलब क्या? हेल्प। सहायता किसे कहते हैं? हेल्प को। सुबह भारतीय फौज की सहायता पहुंची, मोर्चा तो जीता। मोर्चा यानी लड़ाई तो जीत गए, पर वह चला गया, पर वह चला गया। ऐसे बहादुर को देश ने सबसे पहला, सबसे बड़ा सैनिक सम्मान परमवीर चक्र दिया। ऐसे बहादुर को देश ने सबसे पहला, सबसे बड़ा सैनिक सम्मान परमवीर चक्र दिया। आपको पता है ना परमवीर चक्र क्या है? सबसे बड़ा सैनिक के लिए दिया जाने वाला अवार्ड, और यह अवार्ड Major Somnath sharma जी को मिल गया। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि Major Somnath sharma जी ने अपने प्राणों की आहुति देकर अपने देश की रक्षा की है और हम Major Somnath sharma जी को सैल्यूट करते हैं। जय हिंद।